हेलो एवरीवन, जैसे कि आप लोगों को पता है कि सीबीएसई ने सिलेबस रिड्यूस किया है 2021 सेशन के लिए। तो हम लोग मैथ्स में देख लेते हैं कि मैथ्स में कौन-कौन सा पार्ट जो है वो डिलीट हुआ है, ठीक है। तो इसका ये जो लिंक है वो हम डाल देंगे डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, तो आप वहाँ से देख सकते हो। तो हम लोग आते हैं 11th और 12th का पार्ट देखते हैं। तो डायरेक्टली डिलीटेड पोर्शन देख लेते हैं कि कौन-कौन सा पार्ट जो है वो डिलीट हुआ है हमारे पास। तो आते हैं हम इसमें मैथ्स वाले में। तो मैथ्स में आएँगे डिलीटेड इन मैथमेटिक्स, कि मैथमेटिक्स में कौन-कौन सा पार्ट डिलीट हुआ है हमारे। तो जब आप इसको ओपन करोगे, ठीक है, मैंने डाउनलोड कर लिया है तो हम इसको ओपन कर देते हैं। ये हमारे पास। तो हम पहले देखते हैं कि कौन-कौन सा जो चैप्टर है 11th में, 11th की बात कर लेते हैं कि 11th में कौन-कौन सा ऐसा चैप्टर है जो कि कम्प्लीटली हटा दिया गया है, ठीक है। तो उसमें पहला चैप्टर जो है आपका, ठीक है, वो है मैथमेटिकल इंडक्शन। पूरा का पूरा मैथमेटिकल इंडक्शन जो चैप्टर है उसको हटा दिया गया है। एक्चुअली जिसका कि दूसरे से बहुत ज़्यादा रिलेशन नहीं है ना, उसको कम्प्लीटली हटा दिया गया है। तो मैथमेटिकल इंडक्शन एक ऐसा चैप्टर था जिसका कि दूसरे से ज़्यादा लेना देना था नहीं, ठीक है। बस एक आध क्वेश्चंस कहीं कहीं आपको मिल जाएंगे जिसमें मैथमेटिकल इंडक्शन का यूज होता था, तो इसको हटा दिया गया, ठीक है। दूसरा आते हैं तो नीचे आए अगर, ठीक है, तो पूरा का पूरा जो बाइनोमियल थ्योरम है, बाइनोमियल थ्योरम, इसको भी हटा दिया गया है, ठीक है। एक्चुअली बाइनोमियल थ्योरम का भी यूज़ कम था, बट था, ऐसा नहीं था कि बाइनोमियल थ्योरम का यूज जो था वो नहीं था। परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन में भी था हमारे पास, ठीक है, या फिर बाइनोमियल थ्योरम ऐसे भी थोड़ा यूज होता था, तो इसको हटा दिया गया है, ठीक है। और इसके बाद देखा जाए तो एक चैप्टर है जिसका कि लिटरली कोई यूज था नहीं, ठीक है, और बच्चों को बोरिंग भी लगता था ये चैप्टर, और वो है मैथमेटिकल रीजनिंग। तो ये वाले चैप्टर को जो है वो पूरा, मतलब ये तीन ऐसे चैप्टर हैं जिनको कि पूरा का पूरा हटा दिया गया है, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं कि और क्या-क्या है। तो सेट्स चैप्टर में, पहले वाले चैप्टर में हमारे पास क्या-क्या हटा दिया गया है, डिफरेंस ऑफ सेट्स हटा दिया गया है और कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए सेट हटा दिया गया है, ठीक है। बाकी सब कुछ है, ये डिलीटेड पोर्शन है हमारे पास, ठीक है ना। ये जो हम पोर्शन बता रहे हैं उसमें डिलीटेड पोर्शन है कि डिफरेंस ऑफ सेट्स जो है उसको हटा दिया गया है और कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए सेट जो है उसको हटा दिया गया है। रिलेशन एंड फंक्शन चैप्टर में देखा जाए, ठीक है, तो सम डिफरेंस, बिल्कुल छोटा सा पार्ट हटाया गया हमारे पास, sum difference product and quotient of functions. तो sum difference product and quotient of function बहुत छोटा सा पार्ट है। जब आप एक्सरसाइज आई थिंक 2.3 देखिएगा ना, तो 2.3 से थोड़ा सा पहले है बस अलजेब्रा ऑफ फंक्शंस, ठीक है, तो वहाँ से वो वाला पार्ट हटाया गया है। और ये जो ट्रिपल वाला जो कार्टेशियन प्रोडक्ट हम लोग लेते थे उसको हटाया गया है, ठीक है। और अप टू लिखा हुआ है तो अप टू तो फिर तो वो बहुत सारा हो जाएगा हमारे पास। तो ये आई थिंक ये जो ट्रिपल वाला जो है हमारे पास कार्टेशियन प्रोडक्ट, जो तीन तीन का कार्टेशियन प्रोडक्ट लेते थे उसको हटाया गया है, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस में से एक्चुअली एक तरह से ना trigonometric ratio and identity पार्ट जो है उससे कुछ नहीं हटाया गया है। ट्रिगोनोमेट्रिक इक्वेशंस वाला पार्ट हटा दिया गया है, जिसमें sine x equal to sine A cos x y equal to cos A and tan y equal to tan A का जो जनरल सॉल्यूशन हम लोग लिखते थे वो वाला पार्ट जो है इससे हटा दिया गया है। ओके, आगे देख लेते हैं कि इसमें कॉम्प्लेक्स नंबर में क्या हटाया है हमारे पास। तो कॉम्प्लेक्स नंबर में दो चीज़, पोलर रिप्रेजेंटेशन हटा हुआ है और स्क्वायर रूट जो है कॉम्प्लेक्स नंबर का वो हट गया है। लीनियर इक्वलिटी से कोई भी कुछ भी छोटा नहीं आ, कुछ भी नहीं हटाया गया है। परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन से इन दोनों का जो डेरिवेटिव है एनपीआर और एनसीआर का, उसको हटा दिया गया है। सीक्वेंस एंड सीरीज से इसका जो फॉर्मूला होता था हमारे पास, जो सिग्मा के हम लोग लिखते थे कि n into n plus one by two जो आएगा हमारे पास, आ, तो ये वाला पार्ट जो है इसको हटा दिया गया, बाकी सब है, ये वाला पार्ट को हटा दिया गया है। ओके, आगे देखते हैं स्ट्रेट लाइंस में क्या आ गया हमारे पास। स्ट्रेट लाइन में शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन, ठीक है, आ, ऐसे भी ये बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं होता था, कहीं कहीं किसी क्वेश्चन को थोड़ा सा ईजी करने में यूज होता था, ठीक है। और फैमिली ऑफ लाइंस को हटा दिया गया है, फैमिली ऑफ लाइंस को जो है वो हटा दिया गया है एक तरह से। ओके, कोनिक सेक्शन में क्या हटा दिया गया है, पॉइंट स्ट्रेट लाइन है ना, a point a straight line and a pair of intersecting lines as a degenerated case of a conic section, ठीक है। ये वाले पार्ट को जो है इससे हटा दिया गया है, ठीक है। ये भी एक बहुत बड़ा पार्ट नहीं हुआ हमारे पास, ठीक है। Introduction to general three dimensional geometry में कुछ भी नहीं हटाया गया है, नील है हमारे पास। लिमिट्स एंड डेरिवेटिव्स में कुछ भी नहीं हटाया गया है, सिंस एक्चुअली कैलकुलस का ये बेसिक है तो इससे कुछ भी हटाया नहीं गया है, ठीक है। मैथमेटिकल रीजनिंग तो पूरा का पूरा चैप्टर ही हटा दिया गया है। स्टैटिस्टिक्स में हमारे पास analysis of frequency distribution with equal means but different variances, इसको हटा दिया गया, ये वाले पोर्शन को हटा दिया गया है। और प्रोबेबिलिटी में axiomatic probability connection with other theories of actually इसमें आपको जब तक आप प्रोबेबिलिटी पढ़ेंगे नहीं तब तक आपको समझ में नहीं आएगा कि कौन सा पार्ट जो है उसको हटाया गया है। ओके, तो प्रोबेबिलिटी में इसमें भी बस थोड़ा सा पार्ट हटाया गया है। एक्चुअली प्रोबेबिलिटी का जो मेन पार्ट है वो तो हमारा 12th में है, ठीक है, तो this doesn't make a difference. अब आते हैं 12th वाले पार्ट पे कि 12th वाले पार्ट में क्या क्या हटाया गया। तो 12th वाले पार्ट में जो पहला ही चैप्टर है composite function and inverse function, ठीक है, जो कि काफ़ी अच्छा था, ठीक है, एक्चुअली थोड़ा सा लेंदी होता था बच्चों के लिए बट स्टिल अच्छा था, ठीक है। तो इन दोनों को क्या कर दिया गया, हटा दिया गया है। और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में तो एक्चुअली बहुत कुछ कुछ हटा दिया गया है। पहली चीज़ की ग्राफ ही हटा दिया गया कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के जो ग्राफ्स थे, जो बेसिक था उसी को हटा दिया गया है, और एलिमेंट्री प्रॉपर्टीज मतलब जितने प्रॉपर्टीज़ वगैरह हैं वो सब इसके हटा दिए गए हैं। तो इसमें तो बहुत मतलब कि कम छोड़ा गया है, ठीक है। अच्छा, ये आ, दो नॉन जीरो मैट्रिक्स है जिनका कि मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास एक जीरो मैट्रिक्स बन जाता था, उस चीज़ को हटा दिया गया है, ठीक है। और बाकी सब कुछ बीच में कुछ नहीं हटाया गया है। फिर सीधे लास्ट में जब आप, आप जाओगे ना तो elementary row and column operation होता है, एक्सरसाइज 3.4 जो है हमारे पास एक तरह से elementary row and column operation जो है उसको हटा दिया गया है, ठीक है।
और proof of uniqueness of inverse if it's exist, ये तो एक छोटा सा, बहुत छोटा सा पार्ट है, इस वाले पार्ट को हटाया गया है। ओके, डिटर्मिनेंट्स में, डिटर्मिनेंट्स में जो इसका जान था वही हटा दिया गया है, प्रॉपर्टीज़, ठीक है, प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट्स इसको ही हटा दिया गया है। ओके, और जो दूसरा था जिसके लिए कि डिटर्मिनेंट्स का एक्चुअली हम लोग यूज करते हैं जिस चीज़ के लिए, उस चीज़ को भी हटा दिया गया है। तो एक तरह से डिटर्मिनेंट्स में कुछ रह ही नहीं गया है। ओके, ये वाला हो गया हमारे पास। कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी में, ठीक है, ये एक्चुअली उसका यूज होता है, डिफरेंशिएबिलिटी का यूज होता है, रॉल्स एंड मतलब continuity continu-, function continuous and differentiability का यूज होता है Rolle's and Lagrange mean value theorem में, उसको हटा दिया गया है। ठीक है, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स में जो हमारे पास अप्रोक्सीमेशन था वो वाला पार्ट हटा दिया गया है, और rate of change of bodies यानी कि कोई जैसे बर्फ़ का गोला है, ये बढ़ रहा है घट रहा है, उस सब चीज़, वो सब चीज़ों को हटा दिया गया है। इंटीग्रल वाले पार्ट में ये दो स्पेशल टाइप्स के इंटीग्रल को हटाया गया है हमारे पास, ये जो क्वाड्रेटिक रूट ओवर क्वाड्रेटिक और linear into root over quadratic, ये वाले पार्ट को हटाया गया है। इंटीग्रल्स में एक चीज़ और, definite integrals as a limit of sum, actually ये बहुत ज़्यादा ऐसा यूज का था नहीं, ठीक है, वो डेरिवेशन में बता दिया जाता है। अप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स में area between any of the two above said curves, ठीक है, मतलब कि दो कर्व्स दे दिया गया और उसके बीच का एरिया पूछा गया, तो उस वाले पार्ट को हटा दिया गया है। और डिफरेंशियल इक्वेशन में क्या क्या हटाया गया, फॉर्मेशन ऑफ, मतलब कि एक जनरल सॉल्यूशन दिया हुआ है, ठीक है, और उससे हमें क्या करना है, डिफरेंशियल इक्वेशन बनाना है। दो तरीके करना होता है, डिफरेंशियल इक्वेशन से सॉल्यूशन एंड सॉल्यूशन से मतलब एक जनरल सॉल्यूशन दिया हुआ है उससे डिफरेंशियल इक्वेशन, तो ये वाले पार्ट को हटा दिया गया है, ठीक है। और लीनियर इक्वेशन भी हटा दिया गया है, ठीक है, लीनियर इक्वेशन जो था, ठीक है, एक्चुअली इसी में कुछ था थोड़ा बहुत, ठीक है, बाकी जो था वो बहुत ही ईजी था, ठीक है, उसको हटा दिया गया है यहाँ से। और इस वाले वेक्टर्स में स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट हटा दिया गया है, ठीक है, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट को हटा दिया गया है। बाकी सब कुछ है हमारे पास, मतलब कि जो आ, बेसिक जो थे वेक्टर्स के जो बेसिक थे वो सब कुछ है, डॉट प्रोडक्ट है, क्रॉस प्रोडक्ट है, सब कुछ है। स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट जो है उसको हटा दिया गया है। और थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री में बस एक चीज़ जो कि दूसरे से रिलेटेड नहीं था, देखो कोशिश ये किया गया है कि जिसका दूसरे से रिलेशन ना हो उसको हटाया जाए, तो angle between two lines, two planes and a line and a plane, इसको हटा दिया गया क्योंकि इसका दूसरे से बहुत ज़्यादा यूज था नहीं, ओके, तो इसको अलग से ही हटा दिया गया है। लीनियर प्रोग्रामिंग में ये दो चीज़ हटाया गया है, mathematical formulation of LP problems and unbounded, ये दो चीज़ हटाया गया है। प्रोबेबिलिटी में बिल्कुल लास्ट वाला जो पार्ट है ना, बिल्कुल छोटा सा जो पार्ट है, mean and variance of random variable and binomial probability distribution, इस चीज़ को हटाया गया है। तो कहा जा सकता है कि मैथ्स में जो है ना अच्छा खासा जो पार्ट है वो हटाया गया है, ठीक है। इवन मतलब 11th की बात करें चाहे 12th की बात करें, ठीक ठाक जो सिलेबस है उसको हटाया गया है। हाँ, ये जो है वो सी बी एस ई का है, अभी जे ई ने अपने बारे में कुछ नहीं कहा है कि वो क्या करेगा क्या नहीं करेगा, क्योंकि अगर इतना कुछ हटा दे तो जे ई में कुछ मतलब रह ही नहीं जाएगा एक तरह से, ठीक है, बहुत सारा चीज़ जो है वो गायब हो जाएगा, ठीक है, जिस, जिससे अच्छे क्वेश्चंस बन सकते थे वो पार्ट्स हटा दिए गए हैं। जैसे अगर बाइनोमियल थ्योरम, उस पर भी अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं हमारे पास।
और ये वाला जो पार्ट है हमारे पास है composite function, inverse of a function, इससे अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं। इन्वर्स में ग्राफ्स वगैरह से अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं। तो इन सब चीज़ों को हटा दिया गया है। तो अभी जेई ने तो कुछ नहीं कहा है कि जेई क्या करेगा क्या नहीं करेगा, तो उसके बारे में उसका वेट करते हैं कि क्या कहता है। Okay, thank you.